स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। चलिए बात करने वाले हैं क्रिप्टो करेंसी मार्केट के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको यहां पर देने वाला हूं। गाइस मेक श्योर कि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। अच्छा, क्या आपको अपडेट मिलने वाली है मेरे भाई? तो पहली अपडेट हम देंगे Shiba Inu की, ठीक है, हम यानी कि मैं आपको बताने वाला हूँ थोड़ी देर में। उसके बाद आपको जो अपडेट मिलेंगी मेरे भाई क्रिप्टो स्कैम के बारे में मिलेंगी कि इंडिया में किस तरह से क्रिप्टो स्कैम किए जा रहे हैं और कितने के स्कैम किए जा रहे हैं। उसके बाद जो हम बात करने वाले हैं मेरे भाई वो XRP की बात करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है आपके साथ रिपल कॉइन को लेकर। उसके बाद जो हम बात करेंगे मेरे भाई doge coin की करेंगे, क्योंकि doge coin आजकल बहुत ज़्यादा हाइप में है। फियर और ग्रीड की बात करेंगे doge coin में क्या है। साथ ही साथ यहाँ पर बात करेंगे आपके फेवरेट ऑल्ट कॉइन की जो कि है बेबी doge coin. और आखिरी में जाते जाते मेरे भाई बात करेंगे Luna कॉइन के बारे में। उससे पहले मैं आपसे थोड़ी सी बातचीत करना चाहता हूँ। बातचीत ये करना चाहता हूँ कि काफ़ी लोग कहते हैं कि भैया आप ना बहुत सारी न्यूज़ क्यों देते हो, क्यों देते हो इतनी न्यूज़, और इसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ता न्यूज़ का। तो मेरे भाई देखो, फ़र्क पड़ेगा, 110% पड़ेगा। अभी नहीं पड़ रहा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आप देखते होंगे जैसे मैं आपको कुछ अपडेट बताता हूँ तो उस ऑल्ट कॉइन में अगर अच्छी अपडेट है तो उसके कुछ दिन बाद ही पंप देखने के लिए मिल सकता है। तो ये चीज़ें आपको नोटिस करनी है। बाकी आज मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ है crypto Kanishk chaudhary. स्वागत है आपका, आओ भाई, welcome.
Thank you भाई, thank you so much, thank you, thank you.
ठीक है, एक और बार स्वागत है आपका। पहले तो ये बता दो कि ऑडियंस को आज हम क्या इस यूनिक, इस वीडियो में यूनिक देने वाले हैं।
यार ऑडियंस को देखो, वैसे तो हम हर रोज़ जो न्यूज़ देते हैं ना वो सारी ही ऐसी न्यूज़ देते हैं फिल्टर करके जो इन्हें इनके लिए ज़रूरी है, जो इन्होंने हॉडलिंग की हुई है कॉइन्स में, ऑल्ट कॉइन में या फिर बिटकॉइन में, जिस भी कॉइन में की हुई है, इनको बेनिफिट कुछ मिल सके।
जी जी
तो इसीलिए हमने सारी जो न्यूज़ निकाली है अभी इतनी मेहनत करके, पहले हम अपनी कॉपी में लिखते हैं, पहले फिल्टर करते हैं कहाँ से, वेबसाइट से, वो इतनी सारी जंक होता है वहाँ, वहाँ से फिर निकालते हैं कि भाई कौन सी न्यूज़ बेनिफिशियल हो सकती है, वो सारी न्यूज़ हमने रखी है।
हम्म हाँ, इंपॉर्टेंट ही देते हैं आपको, क्योंकि देने के लिए तो यार देखो अगर आप ट्विटर भी खोलोगे तो हज़ार न्यूज़ होती हैं, उसमें से टॉप फाइव चुननी होती है जो कि खुद में एक बहुत बड़ा टास्क है।
हम्म। हम्म।
ऐसी न्यूज़ चुननी है जो कि अपनी ऑडियंस के लिए बेनिफिशियल हो।
और सबसे बड़ी बात क्या है ना, न्यूज़ ढूंढते वक्त ना ऐसे प्रमोशंस मिल जाते हैं बीच में, वो क्या करते हैं कि एक बात तो लिखते हैं किसी और चीज़ के बारे में, लेकिन वो टॉपिक को कहीं और ले जाते हैं फिर।
हाँ हाँ, कहीं और ले जाते हैं टॉपिक, तो वो ना कई बार आर्टिकल हमें पढ़ना भी पड़ता है, अंदर घुस के उसमें न्यूज़ निकालनी पड़ती है।
हाँ। हम्म।
तो पहली अपडेट क्या है मेरे भाई? तो पहली अपडेट है आपकी Shiba Inu की। क्या अपडेट है, एक मिनट बताओगे आप?
भाई Shiba Inu का क्या हुआ है, इनके जो लीड डेवलपर है ना, वो उन्होंने कहा है कि हम आने वाले कुछ ही दिन में बहुत तगड़ी एक अपडेट दे सकते हैं ऑडियंस को। उनका कहना है कि head down working, update coming soon and I think you will love it.
You will love it.
मतलब हेड डाउन वर्किंग मतलब हम जो है माथा डाल के मेहनत कर रहे हैं आप सभी के लिए, और बहुत ही कम समय में, आने वाले कुछ ही समय में हम क्या करेंगे, ऐसी अपडेट आपको देंगे जिसको आप बहुत प्यार करोगे।
बहुत मेहनत कर, तगड़ी मेहनत कर रहे हैं,
तो Shiba Inu में काम चल रहा है।
है ना, काम चल रहा है। और अभी दो दिन पहले की बात है, कल मैंने आपको एक अपडेट दी थी कि Shiba Inu is coming with कुछ ऐसे करके इन्होंने एक ट्वीट करा था।
हाँ, वो किया था।
तो एक्साइटिंग है भाई, बहुत कम्युनिटी बहुत एक्साइटेड है कि Shiba Inu में नया क्या आने वाला है।
अच्छा कमिंग तो ये भी है, लेकिन एक बात और है, हमने ट्रेड भी तो बताई थी कल की वीडियो में, आज सुबह की भी बताई थी, और उसमें हम प्रॉफिट में भी गए।
और आज ना जी हाँ Shiba Inu की ट्रेड मैंने हाँ ऑलरेडी मैंने बताई हुई है, हाँ और बढ़िया जा रही है ट्रेड, और वैसे भी आपने करी होगी तो बढ़िया होगा। बाकी Shiba Inu को मैं आपको बता दूं मेरे भाई, कम्युनिटी एक्साइटेड है एकदम। और ये जो है ना मेरे हिसाब से क्या हो सकता है, या तो ये शिबेरियम में लेयर टू ला के लेके आ रहे हैं, ठीक है, या ये जो अपना उनका हाँ कुछ हो सकता है उसके अंदर, जो इनका जो पूरा एक इकोसिस्टम है इसमें कुछ यूनिक लाने वाले हैं, बर्निंग का ला सकते हैं कुछ, कि बर्निंग का रेट बढ़ा दें, कुछ ऐसा हो सकता है।
हम्म। या जो इनका बोन है, गेस्ट टोकन इनका बोन है, उस पर भी काम कर रहे हैं, या बर्निंग का कुछ ला सकते हैं। हम्म।
Shiba Inu के लिए एक बहुत अच्छी अपडेट हो सकती है।
अभी हम सिर्फ स्पेकुलेशन लगा रहे हैं, बाकी पता तो जब ही चलेगा जब होगा।
गाइस नेक्स्ट अपडेट भाई इंडिया की तरफ से है। तो इंडिया में हम आपको कहते हैं कि हमेशा कोई सी भी कंट्री में हो, ये इंडिया का नहीं है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, कहीं कनाडा बैठे हो, कहीं भी बैठे हो, अगर आप क्रिप्टो के अंदर हो तो आपको सावधान रहने की बहुत ज़रूरत है। अभी
और इंडिया की मैं बात करूं तो इंडिया में क्यों ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया में एक तो बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, है बेरोज़गारी के साथ साथ यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, इस वजह से स्कैम वगैरह थोड़े जल्दी हो जाते हैं।
जी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और थोड़ी सी नॉलेज भी, हाँ थोड़ी इसकी नॉलेज भी कम है। तो स्कैम पता कितने का हो गया, आप हैरान हो जाओगे ये जान के कि पिछले दो साल में लगभग सेवन कर seven thousand three forty three crore rupees का फ्रॉड हो चुका है इंडिया के अंदर दो साल में पिछले।
यस, सात हज़ार तीन सौ तिरालीस करोड़ रुपए का फ्रॉड है पिछले दो साल में बिटकॉइन में।
और ये जो है लगभग फोर्टी थ्री बिटकॉइन बैठते हैं के forty three forty three thousand इतने थाउजेंड बिटकॉइन का इंडिया के अंदर फ्रॉड हो चुका है।
थ्री फोर्टी थ्री के, forty three के मतलब तिरालीस हजार बिटकॉइन।
तो हम तो आपको हमेशा कहते हैं। और भैया देखो जिनको नॉलेज भी है ना वो भी फ्रॉड का शिकार हो जाते हैं, मैं तो आपको कहूँगा।
अच्छा, हम्म, हम्म। अच्छा, मैं एक बात और कहना चाहूँगा आपके ऑडियंस को, हम ऐसी वीडियो तैयार कर रहे हैं आप सभी के लिए। अब ये क्या है, तो शॉर्ट टर्म की वीडियो आजकल के लिए, लेकिन हम लॉन्ग टर्म की ऐसी वीडियो प्लान कर रहे हैं जो आज भी वीडियो चलेगी और एक साल बाद भी चलेगी। हम आपको ऐसा बताने वाले हैं कि Crypto market में किस तरीके से स्कैम किए जाते हैं, कौन-कौन स्कैम करता है, किस तरीके से आप फ्रॉड से बच सकते हो। तो हम इस तरीके की लॉन्ग टर्म वीडियो अप्लाई कर रहे हैं जो आज भी, कल भी और दस साल बाद भी आपको हेल्प करेगी।
और वो जो वीडियो है वो इनके चैनल पर देखने के लिए मिलेगी, Crypto Kanishk chaudhary, इनका लिंक मैं दे दूंगा कमेंट बॉक्स में, इनके चैनल का लिंक दे दूंगा मैं बेसिकली, ठीक है।
हम्म
अब बात करते हैं XRP के बारे में। तो XRP की दो वेल ने बड़ी बड़ी शिफ्ट करी है कॉइन्स की, कहाँ पर करी है मैं आपको बता दूँ।
हम्म हम्म
सबसे पहली जो है आपकी three one three million XRP coin जो है वो शिफ्ट करे गए हैं, ठीक है।
ओके
वो कहाँ से कहाँ तक, एक कोल्ड वॉलेट से एक्सचेंज के ऊपर लाए गए हैं।
ओके
दूसरी वेल ने लगभग मैं आपको बताऊं तो 40 मिलियन XRP coin shift करे हैं। अब इसका मतलब क्या है कि भैया XRP थोड़े से खतरे में है।
ओके
खतरे में क्यों है?
हम्म
क्योंकि जब शिफ्ट आता है इतना बड़ा, जब इनफ्लो होता है तो कहीं ना कहीं सेलिंग हो सकती है।
हम्म
ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
हम्म
बाकी मैं आप सभी को भी मेरे भाई बता दूं, लगभग 86% डाउन है अपने टॉप से XRP, यानी कि जहां पर उसने ATH मारा था उससे 86% डाउन है। घबराने की कोई दिक्कत नहीं है, ऑलरेडी हम पाताल लोक में पड़े हुए हैं XRP में, तो क्या ही दिक्कत हो जाएगी अगर थोड़े बहुत और हल्का नीचे की साइड आ जाएगा, तो घबराना नहीं है, होल्ड करके रखना है।
थोड़ा बहुत और नीचे आ जाएगा। हाँ।
देखो मैंने एक बात सुनी थी मेरे भाई कि अगर आपको मार्केट में प्रॉफिट कमाना है तो थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए सोचना ही पड़ेगा।
सोचना ही पड़ेगा।
आप ऐसे नहीं कर सकते कि दो दिन, हाँ कल भूल गए आप, मतलब कल कोई बड़ी न्यूज़ आ रही है बियरिश तो आप बेच के निकल गए।
आज पैसा डाला और कल कमा लो, ऐसा नहीं है बस यार।
आपका जो विजन है लॉन्ग टर्म के लिए, तो लॉन्ग टर्म के लिए अपने टोकन्स को होल्ड करके रखो।
यस
अच्छा, नेक्स्ट अपडेट क्या है मेरे भाई? doge coin के क्रिएटर की अपडेट है कुछ।
हाँ doge coin की क्रिएटर की अपडेट की doge coin के जो क्रिएटर हैं उन्होंने कहा है कि जो कार्डानो के जो फाउंडर हैं उनसे वो नाराज़ हैं।
फाउंडर है, आइडियाज मैच नहीं करते।
कह रहे हैं कि जो ये आइडिया शेयर कर रहे हैं कार्डानो वाले, ये हम इससे वाकिफ़ नहीं है, मतलब हम इस चीज़ से वाकिफ़ नहीं करते हैं कि जो ये सारी चीज़ doge coin के लिए बोल रहे हैं कि ट्विटर के साथ जुड़ जाएगा, कैसे जुड़ जाएगा। तो doge coin के जो फाउंडर है वो कह रहे हैं कि कार्डानो वाले सही नहीं कर रहे हैं, फाउंडर जो कर रहे हैं।
हाँ
और इसका फियर एंड ग्रीड इंडेक्स भी बढ़ा हुआ है, वो आप समझाने की कोशिश करो।
हाँ, फियर ग्रीड मैं आपको बता दूंगा। बाकी देखो मेरे भाई, कहते हैं ना कि घर में बर्तन होते बजते हैं, ऐसी बात है।
हम्म।
अगर Crypto market में जब बड़े बड़े लीडिंग होते हैं ना तो इनके बीच में भी फाइट होती है।
हाँ फाइट होती है ये।
अभी आप लेटेस्ट देख लो यूट्यूब पर क्या चल रहा है, बहुत बड़े बड़े जो जाइंट्स हैं आपके, जो बच्चों को पढ़ाते हैं, उनके बीच में भी फाइट हो गई है, है ना, बहुत तगड़ी फाइट चल रही है।
हाँ उनके बीच में लाइट चल, हाँ।
तो मेरे भाई ये हमेशा होता है, देखो हिस्ट्री उठा के देख लो, हमेशा जो कहते हैं ना कि जो आ, मतलब तलवार तलवार को ऐसे कि मतलब बचती है, अगर कोई मतलब दो बहुत तकड़े हैं ना, दो बहुत तकड़े हैं ना, हाँ नहीं रह सकती।
बोलते हैं ना, एक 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 मयान में दो तलवार नहीं रह सकती।
और दूसरी बात ये भी है कि आ, हमेशा ना जो बहुत बड़ा है, कुछ भी चीज़ बड़ी है तो उसको किसी बड़ी चीज़ ने ही काटा है। ऐसा नहीं हो सकता कि दो चीज़ एक साथ को एग्जिस्ट को एग्जिस्ट कर जाएं।
यस यस
ठीक है, नेक्स्ट अपडेट क्या है मेरे भाई? नेक्स्ट अपडेट है आपकी फियर और ग्रीड की आप बात कर रहे थे doge coin में, तो मैं आपको बता दूं लगभग 64 के करीब ट्रेड कर रहा है फियर ग्रीड, यानी कि मार्केट में अभी भी doge coin को लेकर क्या है, अभी भी मार्केट में ग्रीड है मेरे भाई।
हम्म। यस, जैसे ये समझ सकते हैं ये सर्कल है बड़ा, ये बड़ा सर्कल है तो ये फेयर की तरफ बढ़ चुकी है।
ठीक है
अब पहले जो था मतलब फेयर की तरफ बढ़ चुका है मामला, इसमें फिर एक्सट्रीम ग्रीड आ जाएगा।
जी जी। अब नेक्स्ट अपडेट आपकी बेबी डॉज स्वैप की है, तो मेरे भाई बेबी डॉज स्वैप के ऊपर तो बहुत बड़ी बहुत बड़ी अपडेट आने वाली है। ठीक है, ये आप जो हंस रहे हैं मेरे भाई, मैं आपको रीज़न बताता हूँ इनके हंसने का। इनके हंसने का रीज़न ये है कि पता नहीं क्या ये ब्लैक बोर्ड वाइट बोर्ड के ऊपर बना रहे हैं, ये चीज़ ना बनाइए, वीडियो पे फोकस करिए। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपकी बेबी डॉज स्वैप की तरफ से है। तो बेबी डॉज स्वैप कुछ नए फीचर लेके आ रहा है अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। ठीक है, क्या है बेसिकली पहला फीचर ये है कि ट्रेडिंग व्यू के जो चार्ट्स हैं उनको इंटीग्रेट कर रहा है, यानी कि बेबी डॉज स्वैप के ऊपर अब आपको ट्रेडिंग व्यू के चार्ट भी दिख पाएंगे। दूसरी बात क्या है, यहाँ पर भाई एक ट्रैकर भी लगा रहे हैं जिसमें कि आपको पता लग जाएगा कितनी बर्निंग हुई है, कितनी बर्निंग नहीं हुई। एक बहुत बड़ी अपडेट है मेरे भाई। और तीसरी क्या है, तीसरी ये है कि जो भी वहाँ पर कंपटीशन होंगे स्वैप के ऊपर उसके रिजल्ट भी आपको वहाँ पर दिखते रहेंगे, डिस्प्ले होते रहेंगे। तो ये तीन चीज़ बहुत बड़ी अपडेट आई है बेबी डॉज स्वैप के अंदर। ठीक है, तो ये किन के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि बेबी doge coin के होल्डर है।
बेबी डॉज को होल्ड करते हैं। यस
लास्ट अपडेट मेरे भाई क्या है, लास्ट अपडेट आपकी टेरा लूना फाउंडेशन की तरफ से है।
टेरा
तो टेरा के जो फाउंडर हैं इनके ऊपर लगभग 57 मिलियन मिलियन डॉलर्स के डॉलर्स का क्या लगा है सिंगापुर के ऊपर, सिंगापुर के अंदर लॉ सूट लगा है, केस लगा है इतने का।
बिलियन डॉलर्स का सिंगापुर में।
आपका क्या कहना है इसके ऊपर?
यार यार इनका तो लग नहीं था, ये काम ही ऐसे कर रहे हैं। अब ये कहीं दुबई से भी गायब हो गए हैं, फिर कोई लोग कह रहे हैं कि ये सिंगापुर में, अब ये इतना बड़ा घपला करके निकले हैं तो इन पे बहुत जगह लगने हैं अभी। और एल में उनकी जो टीम है वो तो अच्छा काम कर रही है, लेकिन ये अभी गायब है। और इनके गायब होने से क्या हो रहा है कि एल से भी बहुत दिक्कत पैदा हो रही है। आने वाले समय में अगर ये मिल जाते हैं और बात सारी सही हो जाती है तो एल में बड़ा पंप
हाँ हाँ तो एल यू हाँ एल यू एन सी और लूना के अंदर पंप मिल सकता है।
यस
बाकी आज एल यू एन सी की हमने वीडियो अपलोड करी है जिसमें कि एल यू एन सी के बारे में कुछ तीन बड़े फैक्टर बताएं।
वीडियो अपलोड करिए,
वीडियो देखनी है, वीडियो देखनी है तो भाई के चैनल पर पड़ी हुई है।
पॉजिटिव न्यूज़ दिए। हाँ
Thank you so much for joining. अच्छा लगा। जाते जाते आप क्या कहेंगे ऑडियंस को?
पाँच सौ लाइक चाहिए
500 लाइक चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए
भाइयों से, 500 लाइक चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब चाहिए, मेरे चैनल पे आ जाना, जिंदाबाद।
और कमेंट बॉक्स में क्रिप्टो जिंदाबाद चाहिए।
अच्छा जो भी दी हमने हंसी मजाक में देने की कोशिश करी है आपको, जो बात हुई हमारे बीच में, लेकिन मैं सीरियस नोट पे, हाँ इंपॉर्टेंट अपडेट है, सीरियस नोट पे आपको बता रहा हूँ।
इंपॉर्टेंट अपडेट है
और जो हम कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं ना, जो हमारी सोच है ना, वो लॉन्ग टर्म सोच है। ऐसा नहीं है कि हम कुछ समय में कुछ व्यूज़ के लिए ऐसे कुछ चीज़ कर रहे हैं। हम जो देंगे आपको वो प्रीमियम कंटेंट होगा हमेशा।
जी। Thank you so much for joining.
Thank you भाई, thank you so much.
अच्छा लगा बात। अभी ये बंद कर दीजिएगा आप। और क्रिप्टो जिंदाबाद।
Like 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 करना है, like like bye.
Bye, take care and be safe.